Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favourite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% कहा जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर्स के बाद आपसे पेड सब्सक्रिप्शन मांगा जाएगा। Magnet Brains पर state board, Hindi medium, English medium, CBSE, competitive exams like NTSE, olympiad and कुछ फेमस राइटर की बुक का सॉल्यूशन सब कुछ करवाया जाता है, प्लस एग्जाम प्रिपरेशन और बहुत सारी चीज़ों के साथ 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। वेल, Science की शुरुआत करें उससे पहले ज़रूरी है कि हम बाकी सब्जेक्ट टीचर से एक बार फिर से मिल लें, जिनमें से कुछ आपको मैथ्स, इंग्लिश, सोशल पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब हमारे आने वाले एग्जाम्स में। तो Science के साथ इन सभी के वीडियोस को भी ज़रूर देखिए। तो हम क्या पढ़ रहे थे? तो हम पढ़ रहे थे हमारा चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है बॉडी मूवमेंट। क्लियर है? तो हमने देखा कि हमारी बॉडी के अंदर जो मूवमेंट्स हैं वो किस कारण से हो पाते हैं। तो हमने देखा हमारी बॉडी में बहुत सारे जॉइंट्स हैं, कुछ जॉइंट्स ऐसे हैं जो मूवेबल है, कुछ जॉइंट्स ऐसे हैं जो फिक्स्ड होते हैं। लेकिन फिर भी जो फिक्स जॉइंट्स हैं वो किस तरह से मूव कर पाते हैं, तो हमने देखा कि यार हमारी मसल्स जो है वो एक तरीके से दो पेयर में काम करती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, रिलैक्स होती है, जिसकी वजह से हमारी जो बोन होती है वो पुल हो पाती है। और एक पॉइंट हमने ये जाना कि मसल्स जो है वो पुल तो करती है बोन्स को, लेकिन पुश नहीं करती। नेक्स्ट चीज़ हमने देखा कि हमारे ईयर में कुछ आ, हल्की सी हार्ड चीज़ होती है, लेकिन बोन जितनी हार्ड नहीं होती, तो हम उसे कहते हैं कार्टिलेज। तो हम ये समझ गए कि हमारा जो पूरा बॉडी स्ट्रक्चर है, जो हमारा पूरा का पूरा स्केलेटन है, वो जॉइंट से, कुछ बोन से और कार्टिलेज से मिलकर के बना होता है, और हमारी मसल्स जो है वो हमारी बोन को पुल करके उसे मूव करवाने का काम करती है। ठीक है, तो ये तो हमने हमारी कुछ चीज़ें हमारे बॉन हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर सीख ली। लेकिन अगर एनिमल्स की बात करें तो एनिमल किस तरह से चलते होंगे? अगर एनिमल की अपन हड्डियों की बात करें, बोन्स की बात करें, तो आपने देखा होगा कि हॉर्स है या काउ है, ऑक्स है, अलग अलग तरीके के एनिमल्स अलग अलग तरह से चलते हैं। जैसे जितने मैंने नाम लिए अभी, जैसे आपके हॉर्स है, काउ है और ऑक्स की बात करें तो ये नॉर्मल अपने पैरों से चलते हैं। तो अपन देख पाते हैं कि उनकी जो हड्डियाँ होती हैं उसमें भी आ, क्या होती हैं, उसमें भी रिब्स होती हैं, उनकी भी बैकबोन होती है और उनके भी पैरों में कुछ मसल्स हैं, कुछ बोन्स हैं, है ना। तो ये एनिमल्स हो गए। हमने फिर देखा कि यार कुछ आ, और एनिमल्स होते हैं, लाइक जैसे कि आपके हिरण हैं, ठीक है, डियर जिसे हम कहते हैं, या फिर अपन टाइगर की बात करें, मंकीज़ की बात करें, तो इन सब में तो हमें लगता है कि हाँ इन सभी में जो हड्डियाँ होती हैं, जो बोन्स होते हैं, वो थोड़ा बहुत हमारे ह्यूमन बॉडी के स्ट्रक्चर जैसा होता है, ठीक है। लेकिन हमने और भी कुछ एनिमल्स देखे हैं, जैसे कि हमने देखा है हमारी Earthworm को, ठीक है। तो Earthworm के अंदर क्या कुछ ऐसा बोन होता है, वो किस तरह से मूव कर पाती है, इसके बारे में चलिए डिस्कस करते हैं। तो आज का ये जो video है इसमें हम दो एनिमल्स जिनके बारे में हम थोड़ा इमेजिन नहीं कर पाते, जैसे Earthworm या Snail, इनके बारे में समझेंगे। समझ में आई बात? तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी नंबर फाइव से, जो कि आपके एनसीईआरटी बुक में दी हुई है, जिससे हमें काफ़ी आसान तरीके से समझ में आ जाएगा कि ये जो Earthworm है या जो Snail है ये किस तरह से मूव करती है। तो आपको क्या करना है, observe an earthworm moving on a soil in a garden. अब आपको Earthworm को देखना है जो कि आपके सॉइल में जाती है, कुछ इस तरह से रेंगते हुए चलती है ये, ठीक है। So gently lift it and place it on a piece of blotting और अ फिल्टर पेपर। अब आप क्या करिए कि उसे एक फिल्टर पेपर या फिर ब्लोटिंग पेपर जो होता है, फिल्टर पेपर जिसकी मदद से आप पानी को साफ कर सकते हो, तो फिल्टर पेपर में आप उसे रख दीजिए। ऑब्जर्व इट्स मूवमेंट और उसके मूवमेंट को देखिए। Then place it on a smooth glass plate और एनी स्लिपरी सरफेस, ठीक है। पहले आपको पेपर के ऊपर रखना है और उसे मूव करते हुए चलाना है। फिर आपको क्या करना है, ग्लास की प्लेट लेना है और फिर उसको आप Earthworm को आराम से उस पर रख दीजिए। फिर उसको देखिए कि वो कैसे मूव करती है। It is different from that on paper. क्या वो डिफरेंट है पेपर से? In which of the above two surfaces do you find that earthworm is able to move easily? किसमें ये आसानी से मूव कर पा रही है, इस चीज को आपको देखना है, ठीक है। सो बेसिकली जब आपने उसको प्लेट पर रखा होगा तो वो आसानी से मूव कर रही होगी, लेकिन जब आपने उसे पेपर पर रखा होगा तो थोड़ी उसको डिफिकल्टी लग रही होगी। तो ऐसा क्यों? क्योंकि हमने ये देखा कि जो Earthworm है वो नीचे की सरफेस जिस पे वो चलती है उसकी मदद से कुछ घिसते हुए चलती है। आप अगर खेलते हुए Earthworm की तरह चलना चाहोगे तो आप देखोगे कि आपको आपकी बॉडी को पूरा आपकी सरफेस पे घसीटते हुए जाना पड़ता है, ठीक है। So the body of an earthworm is made up of a many rings joined end to end. अब आपने देखा होगा कि यार Earthworm जो है वो पूरी थोड़ी सी सॉफ्ट सी लगती है, गिची गिची सी लगती है, तो इसका मतलब कि क्या उसके अंदर कोई बोन तो होती नहीं होगी, तो क्या ऐसी चीज होती है उसके अंदर? तो याद रखिएगा the body of earthworm is made up of many rings joint end to end. इनके अंदर क्या होती है, रिंग्स होती हैं, ठीक है। इसलिए जब इनको बनाया जाता है तो इनमें इस तरह से ये जो, अ, लाइन्स है ये शो की जाती हैं, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी रिंग्स से मिलकर के बनी हुई होती हैं, ठीक है। ऐसी रिंग्स से ये एक दूसरे से कनेक्ट होती हैं। क्लियर है? So an earthworm does not have bone, और इनके अंदर कोई भी बोन नहीं होती है, ये याद रखिएगा। ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हमने कई बार Earthworm को देखा भी है, वो पूरा अपनी बॉडी को मूव कर लेती है, हर एक पार्ट से वो उठ उठ के आ-, आसानी से चल लेती है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी में कोई भी बोन नहीं होती, ये छोटी छोटी से रिंग से मिलकर के बनी होती है। अब क्या होता है इसके अंदर, it has muscles which help to extend and shorten the body. अब जैसे हमारी मसल क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर के हमारी हड्डियों को, हमारी बोन को पुल करने का काम करती है, उसी तरीके से Earthworm के अंदर भी क्या होता है, उसी तरीके से Earthworm के अंदर भी मसल्स होती है जिसकी मदद से ये अपनी बॉडी को एक्सटेंड और शॉर्टन करती है। अब Earthworm कैसे चलती है, ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे, मतलब पहले शॉर्ट करती है बॉडी को, फिर एक्सटेंड करती है, फिर शॉर्ट करती है, फिर एक्सटेंड करती है। तो इस तरह से इसका मूवमेंट हो पाता है। क्लियर है? तो ये इनकी जो मसल्स होती है इनके अंदर यही एक काम करती है, इट हैज मसल्स जो कि उनकी बॉडी को एक्सटेंड या शॉर्टन करने का काम करती है। ठीक है। So during the movement the earthworm first extend the front part of the body. तो मूवमेंट कैसे करेंगी, अब ध्यान से अगर आपने देखा होगा तो सबसे पहले तो ये अपनी बॉडी के सामने वाले हिस्से को क्या करती है, एक्सटेंड करती है, आगे की तरफ करेगी, ठीक है, and keeping the rear portion fix to the ground, और बाकी के पोर्शन को क्या करती है, ग्राउंड में रहने देती है। आगे के पोर्शन को एक्सटेंड करेगी, पीछे का पोर्शन वही के वही रहता है। Then it fix the front end and releases the rear end. अब एक फ्रंट एंड को क्या करेगी, छोड़ेगी, और फिर क्या करेगी, पीछे वाला जो इसका एंड है उसे रिलीज करेगी। मतलब ऐसे फिर ऐसे करके ये चलती है, ठीक है। सो, कुछ इस तरह से देखिए, पहले आगे की तरफ ध्यान से देखिएगा क्या करती है, आगे के एंड को एक्सटेंड करती है, फिर पीछे के एंड को रिलैक्स करेगी और फिर आगे जाएगी। मतलब इस तरह से ये कॉन्ट्रैक्शन से, मसल के कॉन्ट्रैक्शन से अपने आप को क्या करती है, चलाती है। So it then shorten the body and pull the rear end forward. फिर उसके बाद क्या करेगी, अपनी बॉडी को शॉर्ट करेगी, ठीक है। देखिए पहले क्या किया, एक्सटेंड किया, ठीक है, फिर इसके बाद आगे वाले पोर्शन को क्या करेगी, ये एक्सटेंड करने के बाद पीछे वाले पोर्शन को थोड़ा सा वैसे का वैसे छोड़ देती है। फिर क्या करती है, अपनी बॉडी को आगे के पोर्शन को फिक्स कर दिया, पीछे के पोर्शन को छोड़ दिया, रियर एंड को। फिर उसके बाद क्या करेगी, थोड़ा सा शॉर्ट होती है। शॉर्ट होने के बाद क्या करेगी, it, uh, it then shorter the body and pull the rear end forward, और जो पीछे का एंड है उसे आगे की तरफ लेकर के आती है। This make it move forward by a small distance, तो जिससे एक छोटे छोटे से डिस्टेंस से एक छोटे से डिस्टेंस को कवर कर लेती है, ठीक है। Repeating such muscles expansions and contraction the earthworm can move through the soil. इसी तरीके से जो आपकी Earthworm होती है, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन की मदद से ये क्या करती है, आपके पूरे सॉइल में आसानी से चल पाती है। It body secretes a slimy substance to help the movement. इसकी जो बॉडी है, एक सिक्रेट मतलब कि एक तरीके से उसके अंदर से हल्का सा जूस टाइप या लिक्विड टाइप निकलता है, जो कि उसकी बॉडी को क्या बनाता है, स्लिमी बनाता है, ताकि वो ऊपर से चिकनी रहे, स्लिम रहे आ, थोड़ी सी, तो क्या होगी, आसानी से वो सॉइल के अंदर क्या कर पाएगी, मूव कर पाएगी और उसकी बॉडी को नुकसान भी नहीं होगा। इस अगर किसी चीज़ पर आप ऑयल लगा दोगे तो वो आसानी से इधर से उधर हाथ से फिसलता है। उसी तरीके से अगर Earthworm के स्किन पर थोड़ा सा स्लिमी सा सब्सटेंस होगा तो वो क्या होगी, सॉइल के अंदर आसानी से निकलती हुई चली जाएगी, ठीक है। तो भाई Earthworm के बारे में क्या क्या चीज़ें सीखी अपन ने Earthworm के बारे में, अगर नहीं समझ में आया तो फिर से बताती हूँ। Earthworm के अंदर हमने ये देखा कि भाई इसका रिंग जैसा स्ट्रक्चर बना होता है, इन रिंग्स में मसल्स होती हैं जिनकी मदद से वो पहले अपनी बॉडी को थोड़ा सा क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर मैंने बताया हुआ है कि it has a muscles which help to extend and shorten the body. अपनी बॉडी को एक्सटेंड और शॉर्ट करके ये आगे की तरफ बढ़ती है, ठीक है। जैसे ये खींचा, फिर छोटे शॉर्टन किया, फिर आगे किया, ठीक है। So during the movement the earthworm first extend, extend the front part of the body. सबसे पहले अपने फ्रंट पार्ट को एक्सटेंड करती है and keeping the rear portion fix to the ground, और बाकी का पोर्शन वही के वही रहता है, ठीक है। Then it fix the front end and releases the rear end, और फिर उसके बाद उसको फिक्स करेगी और पीछे को रिलीज करेगी, ठीक है। इस तरह से ये एक मूवमेंट करके अपने फिर शॉर्ट होती है, फिर इस तरह से एक छोटे से डिस्टेंस को कवर करती है। क्लियर है? So how does it fix parts of its body to the ground, ठीक है। अब ये, अ, बेसिकली अभी मैंने आपको बताया ये जो Earthworm होती है उसके ऊपर स्लिमी सा सब्सटेंस होता है, तो ये अपनी बॉडी को फिर फिक्स कैसे कर पाती है, ठीक है। So under its body it has a large number of tiny, uh, bristles hair like structure, ठीक है। सो इसके अंदर क्या होते हैं, ब्रिस्टल्स होते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है इसकी बॉडी के नीचे की तरफ, ये देखिए, है ना। तो आपने क्या, मैंने अभी आपको क्या बताया कि पहले वो अपने एक एंड को फिक्स करती है, फिर क्या करेगी, पीछे के एंड को ढीला छोड़ती है, फिर थोड़ा सा ऊपर उठती है, फिर आगे वाले एंड को ढीला छोड़ेगी, पीछे वाले एंड को फिक्स करेगी, फिर ऊपर उठेगी और इस तरह से चलती है। अब ये फिक्स कैसे कर रही है जब ये इतना स्लिमी है, तो इसलिए स्लिमी है, इसलिए फिक्स कर पाती है क्योंकि इसकी बॉडी के नीचे क्या होते हैं, ब्रिस्टल्स होते हैं, जिसको हम कहते हैं हेयर लाइक स्ट्रक्चर, जो कि बाहर की तरफ निकले होते हैं। The bristles are connected to the muscles, ये जो ब्रिस्टल्स होते हैं ये मसल्स से कनेक्टेड होते हैं। The bristles have to get a good grip on the ground, और इन्हीं की मदद से वो क्या कर पाती है, ग्राउंड में ग्रिप बना पाती है। जैसे छोटे छोटे से इनके पैर टाइप आप समझ लो, तो जिसकी वजह से वो पहले अपने आप को पकड़ लेती है ग्राउंड में, फिर पीछे के पोर्शन को क्या करेगी, छोड़ेगी, फिर आगे के पोर्शन को टाइट करेगी, फिर आगे के पोर्शन को छोड़ेगी, पीछे के पोर्शन को टाइट करेगी। इस तरह से ये अपना पूरा का पूरा मूवमेंट करती है। और कैसे फिक्स होती है, तो इन ब्रिस्टल्स की मदद से ये अपने पूरी बॉडी को एक जगह पर फिक्स करने का काम करती है। So the earthworm actually eats its way through the soil. Its bo-, body then throws away the undigested part of the material that it eats. अब ये जिस तरह से चलती है ना, उसी तरीके से खाना भी खाती है, ठीक है। और जब ये क्या करती है, अपनी बो-, जैसे ही ये मूव करती है उसी के हिसाब से ये खाती है, ठीक है। और अपने अनडाइजेस्टेड फूड को भी ऐसे ही मूवमेंट के साथ में वो इंजेक्ट करते जाती है, मतलब बाहर निकालते जाती है। So this activity of an earthworm makes the soil more useful for the plants. और इसी तरीके से इसकी मदद से जो अनडाइजेस्टेड पार्ट इसकी बॉडी से बाहर आता है, इसी की मदद से जो सॉइल है वो थोड़ी स्लिमी स्लिमी सी हो जाती है और हमारी जो सॉइल है वो क्या होती है, एक तरीके से ज़्यादा हमारे प्लांट्स के लिए यूजफुल हो जाती है। तो यहाँ तक हमने किसके बारे में डिस्कस किया, यहाँ तक हमने हमारे Earthworm के बारे में डिस्कस किया। आई होप ये जितने भी ज़रूरी पॉइंट्स थे ये आपको याद रहेंगे कि Earthworm कैसे मूव करती है, क्योंकि इसकी बॉडी में मसल्स होते हैं, बोन्स नहीं होती, रिंग्स लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसकी मदद से ये अपनी बॉडी के एक एंड को फिक्स करती है, दूसरे एंड को फ्री छोड़ती है, फिर ये बैंड करती है अपने बीच वाले पोर्शन को, फिर क्या करेगी, आगे के पोर्शन को, आगे के पोर्शन को फ्री करती है, पीछे फिक्स होती है और इस तरह से ये फिक्स करते हुए आगे आगे बढ़ती जाती है। इसी दौरान ये अपनी फूड को भी खाती है और अनडाइजेस्टेड फूड को अपने शरीर से बाहर निकालती जाती है और हमारे सॉइल को ज़्यादा अच्छा बना देती है प्लांट्स के लिए। ठीक है, अब सॉइल Earthworm के जैसे ही आपने देखा होगा स्नेल को, है ना, तो एक्टिविटी 6 के थ्रू अब अपन समझते हैं इस स्नेल के बारे में। Observe a snail in your garden, have you seen the rounded structure it carries on its back. अब आपने देखा होगा कि इसके बैक पे इस तरीके का राउंडेड स्ट्रक्चर होता है। ये शर्मा रहा है इसलिए ना बार बार भाग रहा है, फिर से देख लीजिएगा, ये दोबारा से आएगा। सो, इसके बॉडी के ऊपर एक राउंडेड स्ट्रक्चर होता है जो कि थोड़ा सा हार्ड होता है। This is called the shell. इसको क्या कहते हैं? शेल कहते हैं, है ना। सो भाई जो स्नेल है इसके बॉडी पार्ट पर एक जो हार्ड सा स्ट्रक्चर होता है जिसको वो लेकर के घूमता है, ये होता है shell. And it is the it is the outer skeleton of the snail. अब जैसे हमारी बॉडी में स्केलेटन अंदर है, स्नेल का ये जो स्केलेटन है ये ऊपर की तरफ है, but it is not made up of bones, लेकिन ये बोन्स से नहीं बना होता। ठीक है, so it is the outer skeleton of the snail but it is not made up of bones, ये बोन्स से मिलकर के बना नहीं होता है। The shell is a single unit and does not help in moving from place to place, है ना। ये जो शेल है बेसिकली एक सिंगल यूनिट होती है, ठीक है, लेकिन ये अ, अ, इस स्नेल के यूज से ये चलने का काम नहीं होता, मतलब कि जो स्नेल के ऊपर जो शेल बना हुआ होता है इसकी मदद से स्नेल को कोई हेल्प नहीं मिलती कि वो एक जगह से दूसरी जगह जाए। So it has to be dragged alone, ठीक है, इसलिए वो अकेले ही क्या करती है, उसको सिर्फ ड्रैग करना होता है। So place the snail on a glass plate and watch it. अब उसे ग्लास प्लेट पर रख दीजिए। When it starts moving, carefully lift the glass plate along with the snail over your head. ठीक है, अब आप उसको अपने सर पर रख लीजिए। Carefully lift the glass plate snail के साथ में, पहले स्नेल को ग्लास प्लेट पे छोड़ो और फिर उसे आप क्या कर दीजिए, अपने सर पे प्लेट को रख करके देखिए। अब observe its movement with beneath. A thick structure and the head of snail may come out of an opening in the shell. ठीक है, अब क्या होता है, जैसे ही आप उसे ऊपर उठाते हो तो वो शेल के अंदर चली जाती है और चलने के लिए क्या करती है, फिर अपने शेल में से अपने गर्दन को बाहर निकालती है। ठीक है, so the thick structure is its foot made up of a strong muscle. ठीक है, ये जो थिक स्ट्रक्चर होता है ये इसका फुट होता है जो कि स्ट्रॉन्ग मसल से मिलकर के बना होता है। Now carefully tilt the glass plate, the wavy motion of the foot can be seen. अब आपको क्या लगेगा कि ये जो फुट है वो वेव कर रहा है। So is the movement of a snail slow और fast as compare to an earthworm. तो ये जो स्नेल है इसका मूवमेंट आपको कैसा लगा था, आप ये एक्टिविटी करके मुझे बताइएगा। तो मेरे हिसाब से ये जो स्नेल का मूवमेंट है ये Earthworm के कंपैरिजन में थोड़ा सा स्लो होता है।
ठीक है, तो बेसिकली जो आपका स्नेल होता है, स्नेल में क्या-क्या है, तो स्नेल की जो बॉडी होती है उसमें मसल्स होते हैं, इसमें भी बोन नहीं है, लेकिन इसका जो स्केलेटन टाइप स्ट्रक्चर है जिसकी मदद से, ये शेल की मदद से ये उसके अंदर छुप जाता है और आ, मतलब ये इसके बॉडी के पार्ट्स को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, जिसमें ये अपने हेड को और अपने टेल, जिसको जो कि उसका एक लेग टाइप का स्ट्रक्चर होता है, उसे आ, अंदर सेव करके रखता है। ठीक है, अब यहाँ तो हमने दो चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बताया आपको, Earthworm के बारे में और Snail के बारे में। Next video में हम एक और एनिमल जो कि आपके घर में सबसे ज़्यादा होता है, जिससे बहुत सारी लड़कियां डरती हैं, कॉकरोच, उसके बारे में समझेंगे। ठीक है, सो आई होप आपको ये वीडियो का कॉन्सेप्ट समझ में आया हो। और इसके अलावा भी हमने इस चैप्टर के कई सारे टॉपिक्स कवर किए हुए हैं हमारे Previous Video में, तो आप देख सकते हैं Magnet Brains पर जाकर के आपको क्या करना है, Magnet Brains dot com select करना है। जैसे Magnet Brains dot com पर आप जाते हैं तो आपको C B S E English medium class 6 को सिलेक्ट करिएगा। class 6 को सिलेक्ट करते साथ ही आपको एक इस तरह से स्क्रीन दिख जाएगी जिसमें कि आपको हर सब्जेक्ट के फोल्डर दिख रहे हैं। तो Science पर जाइए और वॉच नाउ कर दीजिए। जैसे ही आप वॉच नाउ करते हैं तो आपको नीचे सारे चैप्टर दिखेंगे, चैप्टर्स, उनके हर टॉपिक, सॉल्यूशन, सब कुछ है। तो जो भी पढ़ना है जस्ट उस पर क्लिक करिए। क्लिक करते साथ ही एक वीडियो इस तरह से ओपन हो जाता है जिसे स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जब आप पूरा वीडियो देखते हैं ना तो टॉपिक आपको अच्छी तरीके से समझ में आता है। जब आप वीडियो देखें आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके हमें बताइए और इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ। अब बारी आती है भाई उन स्टूडेंट्स की जो कि हिंदी में सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हैं, तो हिंदी मीडियम के लिए हमारे पास है Magnet Brains हिंदी। तो Magnet Brains हिंदी को सिर्फ सब्सक्राइब करिए, सारी डिटेल आपको 6th क्लास से 12th क्लास तक के सारे सब्जेक्ट्स हिंदी में अवेलेबल हैं। आपको सिर्फ क्या करना है भाई, चैनल सब्सक्राइब करना है, कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन इसमें भी आपको नहीं लेना है। और बाकी स्टूडेंट्स भाई जो कि इंग्लिश मीडियम सीबीएसई से हैं तो उनके लिए मैं बता दूं कि हमारे Magnet Brains पर किंडरगार्टन से क्लास 12 तक 100% फ्री क्लासेस अवेलेबल है। तो इसे ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि रिसेंट अपडेट आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपकी क्लास से रिलेटेड आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। मिलते हैं हम हमारे Next Video में जिसमें हम दूसरे एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.